देखो फ़र्क है, जिसको सारा ज्ञान है फिर क्या अटका हुआ है वो अहंकारी है। जिसको नॉलेज नहीं है और वो अटका हुआ है कि ये यही सही है, वो अहंकार नहीं है, वो तो फिर एक श्रद्धा हो गई कि भी ठीक है हमारे आचार्य हैं, हम उनको मानते हैं, हमें नहीं पता वेद वेद, हमें फिलॉसफी नहीं पता, बट हम इनकी बात मानेंगे, तो श्रद्धा हो गई। बट आप उसको अंधी श्रद्धा भी कह सकते हो, क्योंकि वो वहाँ पे आ गया, वो बस बात माने जा रहा है, तो उसका फिर अब वो, वो क्या करेगा, वो, वो, वो क्या करे बंदा, नहीं उसको लगेगा या तो, या तो मैं अहंकारी हूँ या मेरी अंधी श्रद्धा है, ये तो गलत है, फिर मुझे सारा रिसर्च करना चाहिए तब जाके एक कंक्लूजन पे आना चाहिए। नहीं, अब प्रॉब्लम यह है कि हर एक के बस की बात भी नहीं रिसर्च करना कलयुग में, क्योंकि वो ना संस्कृत आती है ना कुछ होता है, वो रिसर्च करके और कंफ्यूज हो जाएगा, वो तो छूट छूट ही छूट जाएगा, सब कुछ पागल ही हो जाएगा वो। तो फिर इसका तरीका क्या है? इसका तरीका वही है कि आप इतिहास पढ़ो, सिद्धांत मत पढ़ो, क्योंकि वो पूरा पढ़ भी नहीं पाओगे, नहीं हो पाएगा। और तभी मैंने कहा इतिहास में देखो कि मायावादियों की और वैष्णवों की क्या डिबेट्स हुई हैं, और उसमें मायावादी हारे हैं हमेशा। तो ए, एक तरीका ये। दूसरा तरीका है कि आ, तो मध्वाचार्य जी सारे वैष्णवाचार्यों ने मायावाद खंडन के लिए किताबें लिखी हैं, और उन्होंने अपनी किताबों में दिखाया कि सिस्टम बिल्कुल तर्कहीन है, इलॉजिकल है। कभी कुछ बोलते हैं, कभी कुछ बोलते हैं, हम सब एक हैं, हम सब एक हैं, तो भाई हम सब एक हैं तो हम तो मेरा दर्द तुम्हारा तुम्हें क्यों नहीं हो रहा, तुम्हारा दर्द मुझे क्यों नहीं हो रहा, या ये सब सपना है, ये सब सब सपना, ये सब है ही नहीं, तो सब है ही नहीं तो फिर तो फिर मुझे अनुभव क्यों हो रहा है। तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि तो मध्वाचार्य ने उनके सिस्टम में हजार गलतियां दिखा दी, ठीक है, खंडनम। उन्होंने हमारे वैष्णव में कोई दिखाया ही नहीं, कोई किताब ही नहीं है, कोई कोई वैष्णव खंडन कोई किताब ही नहीं है, क्योंकि हमारे यहाँ लॉजिकल चल रहा है, तर्क है, उनके यहाँ तर्क ही नहीं है। भाई भगवान कौन है? अनिर्वचनीय, निराकार ब्रह्म। आत्मा क्या है? अनिर्वचनीय। संसार क्या है? अनिर्वचनीय। तो पागल हो क्या है, पागल के बच्चे हो क्या, सब अनिर्वचनीय है। यही मध्वाचार्य ने लिखा है, गाली दी है वहां, यार तुम हर चीज को बोल रहे समझ नहीं आ रहा, तो क्या सिद्धांत है तुम्हारा, है नहीं? बस आंख बंद करो, अपने आप अनुभव करो, जब आएगा आएगा। अब ये तो कोई सिद्धांत नहीं हुआ ना। तो अगर हम पढ़ेंगे ना इनकी किताबें तो अपने आप ही कन्विंस हो जाओगे कि ये पागल है लोग।
सो
गुरु जी मायावाद की जो फिलोसफी है परिपूर्ण तो वो भी नहीं है, वो कंफ्यूजन है, मतलब ये तो हमें पता ही चल गया कि सब कुछ तो उनके पास भी नहीं है, कुछ भी नहीं है, मतलब लॉजिक तो नहीं दे रहे वो।
हाँ, सब कुछ नहीं, नहीं लॉजिक भी नहीं, इलॉजिकल है, तर्कहीन है। लॉजिक नहीं है एक बात है, इलॉजिकल है, अपनी बात को ही काट रहे हैं। चक्कर ये है ना भाई, तर्क नहीं हो चलो फिर भी समझ है, सहजिया, सहजियों के पास तर्क नहीं है, सहजियों के पास लॉजिक नहीं है, ये अपनी बात ही काटते रहते हैं।
काट तो हमारे आचार्य भी रहे हैं प्रभु जी अपनी बात, भक्ति में भी हमारी बातें करते हैं।
नहीं, हमारे यहाँ ऐसा कुछ नहीं है, हमारे यहाँ तो तर्क, हम, हम अपनी बात कहाँ काट रहे हैं, एक भी चीज़ नहीं है ऐसी जो हम अपनी बात काटते हैं। हाँ, कुछ बिल्कुल ही बहुत बड़े बड़े इशू में शायद एक में हो, वैसे तो पूरा तर्क तर्क है। मतलब हम अपनी, वो तो अपनी बात ही काट रहे हैं ना, वो कह रहे हैं कि भी, वो कह रहे हैं कि भी, आ, जैसे मान लीजिए, आ, जैसे माया की बात आई तो माया क्या है, उनसे पूछो माया क्या है, तो वो कहते हैं वेल माया, वो कहते हैं जब भगवान माया में आ जाएंगे तो जीवात्मा बन जाएंगे। तो यार फिर भगवान क्या है? भगवान सर्वशक्तिमान है, तो माया के अंडर क्यों है? आप देख रहे हो वो अपनी बात में उलझते हैं।
गुरु जी ये उनका माइनस पॉइंट है कि माया के अंदर कैसे आ गए भगवान, लेकिन हमारा भी फिर, हमारे भी ऐसे पॉइंट तो हमारा ये पॉइंट है कि हम, हम कहाँ से आए, अगर हम भगवान में से आए तो दोबारा भगवान में क्यों नहीं जा सकते?
कोई नहीं है, जा सकते, क्यों नहीं जा सकते? अभी हम शुद्ध नहीं है इसलिए जा सकते हैं। अभी हमने रिवोल्ट किया है, विद्रोह किया है जैसे प्रजा ने, राजा तो वेट कर रहा है, हम ही नहीं जा रहे, हमें तो क्लियर है, इसमें तो कोई तर्कहीन नहीं है।
रिवोल्ट भी तो किया होगा ना फिर कुछ, अगर वहाँ वो परिपूर्ण है, वहाँ सब कुछ है, तो फिर रिवोल्ट करने का क्या?
हाँ, ये, ये जो क्वेश्चन है ना, इस क्वेश्चन को आप छोड़ दो, बाकी सब क्लियर है। अगर इस क्वेश्चन, क्योंकि ये क्वेश्चन को इसलिए छोड़ दो क्योंकि हमें एग्जैक्टली पता नहीं वहाँ पे क्या हुआ है। अब उनके, उनके में तो हर चीज़ में ही प्रॉब्लम है। आप जो एक क्वेश्चन कह रहे हो ना, अगर आप मायावाद पढ़ोगे ना, हर चीज़ में प्रॉब्लम निकल आएगी। आपको खुद मायावाद नहीं पता ना अभी, हम तो एक ही क्वेश्चन उठा रहे हैं अभी। वो तो मतलब, अ, तो मतलब उनका तो, तो माया अगर माया में अगर भगवान आ गए तो माया अगर शक्ति है तो उसका भी कोई बेस होना चाहिए, अध्यास होना चाहिए। वो बेस क्या है वो नहीं पता उनको। तो उन्होंने तो उन मध्वाचार्य ने हर पॉइंट पे ही उनको बता दिया कि तुम अपना पॉइंट काट रहे हो। मध्वाचार्य का अवतार ही इसलिए हुआ था। शंकराचार्य के हर स्टेटमेंट को ही काट रखा है, कह रहे हैं ये गलत है, ये गलत है, ये गलत है, ये गलत है, वो अपनी बात काट रहे हैं, पूरा उड़ाई दिया, मतलब उड़ाई दिया शंकराचार्य को। कोई पढ़ लेगा वो कहेगा यार ये तो मतलब क्वेश्चन बिल्कुल उल्टा कर दिया, उल्टा ही कर दिया। शंकरा कह रहे हैं बिल्कुल उसका उल्टा कर दिया उन्होंने। उन्होंने कहा ये मायावाद मतलब तमोगुणी आसुरी सिद्धांत है, बिल्कुल उल्टा कह रहे हैं वो।
सो, इसलिए हम कन्विंस्ड है। ऐसा नहीं उनकी उनकी एक बात कट रही है, ठीक है, हमारा भी कट रही है, उनकी भी कट रही है, चलो ठीक है फिर तो हमने मान लिया। उनकी सारी बात ही कट रही है। इसलिए उन्होंने लिखा है मायावाद शत दूषणी, हजार हजार तर्कहीन चीजें उनके उसके अंदर हजार दिखा दी। और तो व्यास व्या, तो व्यास तीर्थ ने किताब लिखी तात्पर्य चंद्रिका, उसमें तो उन्होंने Madwa शंकराचार्य का हर स्टेटमेंट लिया और हर स्टेटमेंट खट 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 काटते गए काटते गए काटते गए। फिलोसफी है या ये कूड़ा है, यहाँ तक हो गया। तभी तो मैं कन्विंस हुआ, मतलब मैं इतनी जल्दी कन्विंस नहीं होता <laughs> क्योंकि मुझे भी था पॉइंट कि यार उनके यहाँ एक ही पॉइंट तो गलत है, हमारे यहाँ भी तो कुछ चीज़ें हैं। फिर मैंने पढ़ा वो चीज़ें कि एक्चुअली वैष्णवाचार्य कैसे काट रहे हैं, क्या काट रहे हैं उनमें। तो जब मध्वाचार्य का पढ़ा मेरे तो होश ही उड़ गए। उन्होंने पूरा शंकराचार्य के हर शंकराचार्य के फुल स्टॉप को भी उड़ा दिया उन्होंने। मध्वाचार्य ने कहा इसने फुल स्टॉप लगाया ना शंकरा ने, ये भी गलत लगाया है <laughs> मतलब बहुत क्रिटिकल है। और उन्होंने प्रूफ कर दिया आसुरी सिद्धांत है, ये लोगों को कंफ्यूज करने के लिए उल्टा बनाया गया, वैष्णवों विष्णु से द्वेष बढ़ाने के लिए बनाया गया है सिद्धांत। मतलब पूरा डिस्ट्रॉय कर दिया। डिस्ट्रॉय कहते हैं ना, जैसे एक आदमी गोली से मारा जाता है, उन्होंने मिसाइल से उड़ा दिया, गोली नहीं मारी।